And Tv के नए शो Bal Shiv महादेव की अनदेखी गाथा का ऑडियंस ने बड़ी बेसब्री से इंतजार किया। शो की डेट 31 अगस्त रखी गई थी, लेकिन शो 31 अगस्त को लॉन्च नहीं हुआ। तो चलिए जानते हैं कि आखिर शो क्यों नहीं आया और शो कब तक आ सकता है। 31 अगस्त को शो का पहला एपिसोड नहीं आया क्योंकि शो पर मुकदमा दायर किया गया है। जी हां, एक पटकथा लेखक छोटेलाल सैनी ने शो पर कॉपीराइट उल्लंघन और गोपनीयता भंग का आरोप लगाया है। सैनी का मानना है कि जी स्टूडियोज लिमिटेड ने Bal Shiv के उनके विचार के कॉपीराइट का उल्लंघन किया है। सैनी कहते हैं कि अब तक वो इस विचार को लेकर कई बैठकें भी कर चुके हैं। उनका मानना है कि Bal Shiv का विचार उनका था और जी स्टूडियोज लिमिटेड ने इसको कॉपी किया है। जस्टिस गौतम पटेल ने जी इंटरटेनमेंट से सैनी और उनके कानूनी प्रतिनिधि को शो के 10 एपिसोड दिखाने को भी कहा है। हालांकि अदालत ने यह स्पष्ट कर दिया है कि सैनी उसे दिखाए गए एपिसोड को रिकॉर्ड या वीडियो टेप नहीं करेंगे। जी के वकील वीरेंद्र तुलजापुर ने इस मुकदमे का विरोध करते हुए दावा किया है कि Bal Shiv की अवधारणा ना तो नई है और ना ही अनोखी, जैसा कि सैनी ने दावा किया था। Bal Shiv का एक एपिसोड 2013 में लाइफ ओके के शो देवों के देव महादेव नामक एक अन्य धारावाहिक में भी प्रसारित किया गया था। इसके अलावा इस अवधारणा पर अब तक टोटल 4 मूवीज भी बन चुकी हैं, जो कि 1965 और 2003 में तेलुगु, 1965 में हिंदी, 1957 में कन्नड़ जैसी लैंग्वेजेस में आई थी। जी इंटरटेनमेंट ने बॉम्बे हाई कोर्ट को सूचित किया है कि वह 15 सितंबर तक Bal Shiv महादेव की अनदेखी गाथा का प्रसारण नहीं करेगा। इसकी आखिरी सुनवाई की डेट 13 सितंबर बताई गई है, यानी कि शो 15 सितंबर के बाद ही आएगा। इसी की वजह से And Tv ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से इस शो के प्रोमो भी डिलीट कर दिए हैं। इस मुकदमे को जी इंटरटेनमेंट इजीली जीत जाएगा क्योंकि Bal Shiv कोई कॉपी की हुई कहानी नहीं है, यह एक धार्मिक गाथा है, यानी कि ओवरऑल शो अब थोड़ा सा डिले होगा।